भाई यहाँ पे जो इस कंट्री के अंदर 10 से 15 परसेंट लोग वो एंटी नेशनल करेक्टर के हैं, या तो पाकिस्तान से कनेक्टेड है या कम्युनिस्टों से कनेक्टेड कनेक्टेड है या आप पॉलिटिकल पार्टी से कनेक्टेड है और इनको पैसे लेके खड़ा किया जाता है। आप देख लीजिए किसान आंदोलन चल रहा है, वो भी कौन चला रहा है? वो किसान नहीं चला रहे, वो ऐसे लोग चला रहे हैं जो पेड हैं। तो पेड लोगों की और इनका बेसिकली अंडरवर्ल्ड के बाद पैसा बहुत है, वही इसके साथ खड़े हो रहे हैं। लेकिन इनके साथ खड़े होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना तो एजेंसी पे फ़र्क पड़ता है, ना लोगों के मॉरल पे फ़र्क पड़ता है। इससे बेसिकली केस और ख़राब होता है, चाहे Aryan Khan का हो चाहे Shahrukh Khan का हो। इससे कोई उनको फ़ायदा होने वाला नहीं है। ऐसे प्रोटेस्टर से खड़े खड़े करके या ऐसे अपने सिंपथाइजर खड़े करके, सारे के सारे फेक हैं, पेड हैं और या वो एंटी नेशनल एलिमेंट्स हैं जो खड़े हैं।
जिस तरीके से केस आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे बहुत सारे खुलासे हो रहे हैं, बहुत सारे लोगों के नाम आ रहे हैं, तो क्या लग रहा है आने वाले टाइम में बहुत सारे लोगों ने बोला कि Shahrukh Khan का भी नाम आ सकता है, इस पे आपका क्या कहना है? Shahrukh Khan के बारे में आपसे जानना चाहें तो आप उसके बारे में थोड़ा।
देखिए देखिए पहली बात तो ये है कि यहाँ पर और लोगों के नाम आएंगे। यहाँ पे कुछ पैडलर्स थे जो ड्रग्स प्रोवाइड कर रहे थे, उनको भी अरेस्ट किया गया, कुछ को क्वेश्चन पूछा जा रहा है और बाकी कुछ लोगों के जो चैट में जैसे कोड वर्ड यूज़ कर रहे थे उस पर भी इनसे खुलासा किया जा रहा है कि कौन थे, क्या आपका कोड का मतलब था। अब Shahrukh Khan की बात करते हैं। मैंने 15 अगस्त 2020 को एक वीडियो बनाया था, Shahrukh Khan link with Tony Ashai. Tony Ashai एक कैलिफोर्निया बेस्ड इंडिविजुअल है जिनके पास वहाँ की सिटीजनशिप है और वो कहते हैं अपने आप को इंडियन, लेकिन मैं कहता हूँ ही is a Pakistani. वो जो है उनकी जो एजुकेशन, पहले तो चंडीगढ़ से पढ़े थे, आर्किटेक्ट किया, उसके बाद वो चले गए कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया में जाकर के उनको वहाँ पे जे के एल एफ से कनेक्शन हुआ। जे के एल एफ ने उनकी स्टडीज़ कराई, हायर स्टडीज़ कराई। उसके बाद जे के एल एफ ने एक अशाई कंपनी करके इनकी थी, अशाई आर्किटेक्ट, उस पर उनको फंडिंग की, सपोर्ट किया, उनकी कंपनी खड़ी हो गई। उसके बाद जे के एल एफ ने इनको सपोर्ट किया और इनसे सपोर्ट ली, यानी कि एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ के लिए। जो टोनी अशाई हैं वो रेगुलरली अपने ट्विटर अकाउंट पे वीडियोस पोस्ट करते थे, इमरान खान को प्रेस करते थे, कहते हैं मैं 20 साल से इमरान खान को जानता हूं, और साथ में उनके आई से जो लिंक थे वो करते थे और यहाँ पे लोगों को भड़काते थे कि आप कश्मीर के अंदर पत्थर फेंको। और ट्विटर और उसके बाद उनके टोटल लिंक मिले Shahrukh Khan से। Shahrukh Khan क्या है, कैसे लिंक थे? इनके बिजनेस लिंक्स हैं। जो भी Shahrukh Khan की प्रॉपर्टीज हैं दुबई के अंदर, वो जो डिज़ाइन की है वो टोनी अशाई ने की है। जो इनकी यूएसए के अंदर प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी टोनी अशाई ने डिज़ाइन की हैं। इनके बाकी क्लोज लिंक्स हैं, गौरी खान के साथ भी लिंक है, पार्टनरशिप है। और बेसिकली उसके बाद ये कहते हैं कि टोनी अशाई स्पेशली कहते हैं कि Shahrukh Khan को मेरी एक्टिविटीज़ नहीं पता, इसका मतलब तुम्हारी एक्टिविटीज़ अनडिज़ायरेबल हैं, क्योंकि अपने ट्विटर अकाउंट पे ये हमेशा लिखते थे कि यहाँ पे पत्थर फेंकने के लिए अपील करते थे वहाँ पे जो मिलिटेंट्स हैं या स्टूडेंट्स को या यंग लोगों को। साथ में इनके दूसरी चीज काम भी ऐसे करते थे कि जैसे एक एंटी इंडिया प्रोपागंडा, उसके वीडियोस लोड करते थे और Shahrukh Khan और ये एक दूसरे को ट्विटर पे फॉलो करते थे।
तो इस Shahrukh Khan को सारा कुछ पता है। अगर Shahrukh Khan नेशनलिस्ट होते तो इनका साथ छोड़ देते, लेकिन Shahrukh Khan ने नहीं छोड़ा। अब जो यहाँ पे उनके बेटे का काम हुआ है वो इसीलिए हुआ है कि Shahrukh Khan पे जब से इनका एक्सपोजर हुआ है टोनी अशाई के साथ लिंक के बाद, उसके बाद एजेंसीज ने Shahrukh Khan की एक्टिविटीज़ करनी शुरू कर दी, वॉच करना शुरू कर दिया कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। लेकिन किसी ना किसी तरीके से Shahrukh Khan शायद ज़्यादा कॉशियस है, कोई रिस्क नहीं लेना चाहते, लेकिन उनका बेटा बाज नहीं आया। चार साल से वो ड्रग्स ले रहा था और ये ड्रग जो ड्रग्स है साथ में उसका जो कनेक्शन है वो है अंडरवर्ल्ड के साथ। अगर Shahrukh Khan का कनेक्शन होता है पाकिस्तान के आईएसआई के लोगों से तो उसके बेटे का कनेक्शन भी होगा, नेचुरली बात है। इसीलिए वो जो Aryan Khan उनका एक एक्सपोज हो गया। फिर इसके बाद क्या था कि Shahrukh Khan को शायद समझ जाना चाहिए था कि उसके ऊपर एजेंसीज वॉच कर रही हैं। उनकी एक प्रॉपर्टीज है अलीबाग, जहाँ पे उनका एक फार्म हाउस है, इसमें इलीगल कंस्ट्रक्शन थी। इसकी प्रॉपर्टी की जो कॉस्ट थी वो थी चौदह पॉइंट छः सात करोड़, ये ओरिजिनल कॉस्ट थी। उसके अंदर उसके 2000 स्क्वायर मीटर पे एरिया बना था, बहुत बड़ा फार्म है, स्विमिंग पूल है, हेलीपैड है, सब कुछ है अंदर। और यहाँ पे कुछ पार्टीज रखते थे जहाँ पे, और साथ में कुछ ऐसे लोगों से इनके कनेक्शन होते थे, कुछ लोग विजिट करते थे जो कि डाउटफुल इंटेग्रिटी के लिए भी हो सकते हैं। इस पे बात चल रही थी। फिर इसके ऊपर गवर्नमेंट ने एक्शन लिया, इनके ऊपर फाइन लगाया कि आपने जो इलीगल कंस्ट्रक्शन किया और साथ में कुछ पोर्शन था उसको डिस्ट्रॉय कर दिया। और Shahrukh Khan के ऊपर दूसरी भी एक्टिविटी लगी है, लेकिन नज़र रखी हुई है। और इसी चक्कर में वो तो शायद केयरफुल थे, लेकिन उनका बेटा कुछ गलती कर गया, Aryan Khan कुछ गलती कर गया, इसलिए वो कब्जे में आ गया एनसीबी के। और सिंपल सी बात है, हमारी एजेंसीज बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा कंसर्न है। अगर किसी का भी पाकिस्तान की आईएसआई से लिंक मिलता है या अंडरवर्ल्ड से लिंक लगता है, इसीलिए क्योंकि जो ड्रग्स सप्लाई करने का काम है वो करते हैं अंडरवर्ल्ड के लोग, इसलिए Aryan Khan को कंट्रोल में किया। अगर सिर्फ ड्रग्स लिया होता तो कोई बात नहीं थी, अगर उनके जो मोबाइल पे जो चैट्स मिली है, जो डिस्कशंस मिली हैं उससे और जो कोड वर्ड मिले हैं उससे उनको और डाउट होता है। और ये उम्मीद की जा रही है कि इसके बाद बहुत बड़ी कैच मिलेगी। आप देखें पीछे भी क्या हुआ है कि एक पोर्ट है जो गुजरात के अंदर, वहाँ पे तीस हज़ार करोड़ की जो ड्रग्स मिले हैं, फिर बॉर्डर के पास भी पच्चीस करोड़ के ड्रग्स पकड़े गए। तो ये जो सारी कैच हो रही हैं, पकड़े जा रहे हैं ड्रग्स, ये कहाँ से आ रहे हैं? ये आ रहे हैं पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से। और ये जो दोनों कंट्रीज हैं वो एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ में लगे हैं और ये जो पैसा उनके पास जाता है वो पैसे से इंडिया के अंदर एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ फैलाने में लगे रहते हैं। और जहाँ तक टोनी शाही की बात करें, ये कैलिफोर्निया में बेस्ड हैं। ये Shahrukh Khan की जो फिल्मों का बाहर भी रिलीज़ होती हैं तो टोनी शाही वहाँ प्रेजेंट होते हैं। टोनी शाही अगर कोई भी बॉलीवुड का आदमी जाता है तो वो उनको वहाँ पे सपोर्ट करते हैं, उनको रहने के लिए सपोर्ट करते हैं, उनको और इश्यूज़ के लिए सपोर्ट करते हैं और बॉलीवुड से अपना कनेक्शन डेवलप करने की कोशिश करते हैं ताकि इनके थ्रू उसको यूज़ किया जाए, क्योंकि ये एक इजी टारगेट है और यहाँ से इजी काम हो सकता है पाकिस्तान की आईएसआई का। आप देखते हैं जब यहाँ पे 1993 में मुंबई ब्लास्ट हुआ था तो क्या था वहाँ पे? पॉलिटिशियन, पुलिस और अंडरवर्ल्ड। अब कनेक्शन क्या हो गया? अब कनेक्शन हो गया कि वहाँ पे बॉलीवुड, अंडरवर्ल्ड, पॉलिटिशियन और पुलिस, ये कनेक्शन बना हुआ है।